Hey guys, welcome to channel A one Academy. तो फाइनली आज आपका Seat Matrix जारी होने वाला है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट का मुझे यहाँ पर कमेंट आना स्टार्ट हो गया है कि सर एग्जैक्ट टाइम क्या है, कब हमारा Seat Matrix जारी होगा और Seat Matrix जारी होने के बाद हमें क्या कुछ करना होगा। तो चलिए आपसे कोई भी माइनर मिस्टेक ना हो और आज ही फाइनली आपका जो है चॉइस फॉर्म फिलिंग प्रोसेस भी स्टार्ट होने वाला है। तो वह कब होगा, जो लिंक है वह एक्टिवेट कैसी होगी और आपको कहाँ से अप्लाई करना होगा चॉइस फॉर्म फिलिंग के लिए, साथ में आपको प्रेफरेंस कैसे डालना होगा और जो न्यू कॉलेज ऐड हुए है उसका क्या। तो ओवरऑल पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है, तो वीडियो एंड तक जरूर वॉच कीजिएगा। और हाँ, कोई न्यू स्टूडेंट हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। सबसे पहले तो यही देखेंगे कि Seat Matrix में आपको क्या कुछ देखने को मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को जारी हुआ था seat matrix for cap round 1, यानी कि कॉलेज वाइज आपको बताया जाता है कि किस कॉलेज में कितने सीट है। अभी आपको cap round 1 में मतलब बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जिन्होंने cap round 1 में कॉलेज मिला है, बहुत सारे स्टूडेंट ने बेटरमेंट, 70% स्टूडेंट ने बेटरमेंट किया है और लगभग 30% स्टूडेंट ने एडमिशन कंफर्म कर लिए। तो अब देखिए जिन्होंने भी एडमिशन कंफर्म की है, यहाँ से जितने सीट है वह सीट यहाँ पर बहुत कम रहेंगे। मान लो 50 है तो यहाँ पर लगभग 30 सीट रहेंगे, यहाँ पर 50 है तो यहाँ पर लगभग 15 सीट रहेंगे। मतलब जितने सारे सीट यहाँ पर किसी कॉलेज में अवेलेबल है उतना ही डाटा अब यहाँ पर दिखेगा। अब यहाँ पर जिस प्रकार आप देख सकते हो पूरा seat matrix cap round 1 के लिए था, वैसा ही cap round 2 के लिए आएगा। बट आपको करना क्या है, ठीक है, मैं आपको टाइमिंग भी बता दूंगा कि कब आपका Seat Matrix जारी हो जाएगा, कब आपका choice form filling process जो है स्टार्ट होगा। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर आने के बाद आपको क्या कुछ करना है ताकि आपसे कोई भी माइनर मिस्टेक ना हो। cap round 1 में बहुत सारे स्टूडेंट ने माइनर मिस्टेक की है, इसलिए उन्हें cap round जो आपका था फर्स्ट में कोई सीट अलॉट नहीं हुआ है। उसके सामने यहाँ पर लिख के आया है कि चॉइस नॉट अवेलेबल। तो cap round 2 में आपके साथ ऐसी माइनर मिस्टेक न हो और आपको कॉलेज मिलना ही चाहिए cap round 2 में, इसीलिए आपको यहाँ पर पूरे ध्यान से यहाँ पर cap round 2 के लिए चॉइस फॉर्म फिलिंग करना है, प्रेफरेंस लिस्ट अभी से बना के रखनी है। अब मैं आपको बता दूँ आपको क्या कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो है वह ध्यान में रखना है। सबसे पहले तो देखिए, अगर आपने प्रीवियस 2 ईयर एनालिसिस किया है कॉलेज का तो आप बेस्ट हो। Then one, आपने अगर जो न्यू कॉलेज ऐड हुआ है उनका बैकग्राउंड चेक किया, मान लो campus, college, hospital facility, then one वो कॉलेज कहाँ पे स्थित है, वहाँ पर सब कुछ फैसिलिटी प्रोवाइड होती है क्या, यह सब कुछ हमारा counseling team देखता है और फिर आपको प्रेफरेंस लिस्ट बनाने में मदद करता है। तो अभी तक भी आपने अगर कॉलेज लिस्ट नहीं बनाई है तो आप इनके साथ जुड़ सकते हो, यहाँ पर WhatsApp no है, उनसे मैसेज कर सकते हो, आपको पूरी प्रेफरेंस लिस्ट बनाने में मदद की जाएंगी। और इतना ही नहीं, आपका अगर सिलेक्शन राउंड 2 में नहीं होता तो फिर आपको राउंड 3, आपके mop up round, then one mop up 1 होता है या फिर 2, उसमें हेल्प करेगी और फाइनल जो राउंड होता है उसमें भी आपको मदद करेगी। मतलब आपको कॉलेज मिलने तक आपको फुल सपोर्ट रहने वाला है और वो भी ओनली 799 रुपीज़ में आपको कॉलेज लिस्ट बनाकर ओवरऑल आप उनसे कभी भी बात कर सकते हो, कॉलेज जाकर बेटरमेंट करते हो या फिर आप एडमिशन कैंसिल करते हो, एडमिशन लेते हो, प्रोसीजर क्या है, डॉक्यूमेंट क्या चाहिए, सब कुछ आपको इसी यानी कि टीम के माध्यम से पूरा सपोर्ट मिलने वाला है। जो कि bsc nursing के स्टाफ है वो आपको पूरा यहाँ पर सपोर्ट करेंगे until your admission in best college. तो फाइनली देखिए यह जो Seat Matrix है वो ऐसा ही आपका Seat Matrix round 2 के लिए रहने वाला है। तो आपको यहाँ पर पूरा डाटा एनालिसिस करना है जो कि हमारा टीम करता है। यहाँ पर आपकी कैटेगरी वाइज आपके कितने सीट है, आपको कौन सा कॉलेज डालना चाहिए, सब कुछ। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका Cap Round 2 के लिए Choice form filling process आज से स्टार्ट हो रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पर जो कि 4/9/2023। अब यहाँ पर आज ही Seat Matrix पब्लिश होगा और आज ही आपका फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट हो जाएगा। क्या पॉसिबल है? मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो एक बात आप ध्यान से सुनिए, आपका Seat Matrix कब आएगा? लगभग दोपहर के बाद ही आपका Seat Matrix जारी करेगा सीईटी सेल, जो कि प्रीवियस टाइम भी यही हुआ था। आपका Seat Matrix आने में लगभग यहाँ पर शाम हो गई थी। तो फाइनली आज शाम को ही लगभग सात बजे के बाद ही आप सभी की जो है यहाँ पर ऑनलाइन प्रेफरेंस की जो लिंक है Choice form filling की, वो यहाँ पर एक्टिवेट कर दी जाएगी। आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो, जो आपने प्रेफरेंस रखा है वो आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हो। और हाँ, इसी ऑनलाइन जो आपको Choice form filling process करना है उस पर एक लाइव वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। साथ में आपको यहाँ पर ओवरऑल अदर फैसिलिटी मिल जाता है अगर आपने काउंसलिंग कोर्स परचेस कर लिया। तो आज फाइनली यहाँ पर लास्ट ऑफर है सेवन नाइन नाइन रुपीज़ की। तो यहाँ पर यह ऑफर बढ़कर लगभग नाइन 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 होने वाली है। तो आप अभी परचेस कर लीजिए ताकि आपको प्रेफरेंस लिस्ट बनाने में कोई दिक्कत ना हो। और बात करूँ यहाँ पर तो राउंड 2 में आपसे कोई माइनर मिस्टेक ना हो, ताकि आपको राउंड 2 में ही कॉलेज मिल सके। क्योंकि पिछली बार बहुत सारे स्टूडेंट ने माइनर मिस्टेक की है, बहुत सारे स्टूडेंट ने यहाँ पर कुछ नहीं देखा और ऐसे ही प्रेफरेंस बना के यहाँ पर डाल दिए, तो उन्हें कॉलेज नहीं मिला। तो ऐसा नहीं होता है, आपको पूरा डाटा एनालिसिस करना पड़ता है और फिर जो आपका प्रेफरेंस है वो सही तरीके से रखना होता है। नहीं तो बहुत सारे स्टूडेंट ट्वेंटी नंबर का कॉलेज एक नंबर पर डाल देते हैं और एक नंबर का कॉलेज ट्वेंटी नंबर। तो ऐसा नहीं करना है, आपका परसेंटाइल और रैंक जान के ही हमारा टीम आपको सपोर्ट करता है। और बात कर लूँ यहाँ पर फाइनली आप सभी की जो है, जैसे ही यहाँ पर Seat Matrix जारी हो जाता है उस पर मैं एक डिटेल वीडियो बनाने जा रहा हूँ और साथ में आपको Choice form filling किस प्रकार करना है वो भी बता दूंगा। तो चलिए गाइज, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि न्यू अपडेट आते ही आपको सबसे पहले अलर्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।